दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज की हमारे इस वीडियो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको the big picture show 2021 के Video Audition के Terms and Conditions दिखाने वाला हूँ। दोस्तों जी हाँ, the big picture show की टीम के द्वारा एक बहुत बड़ी जानकारी Video Audition से संबंधित अपलोड की गई है। दोस्तों एक पूरी की पूरी पीडीएफ में वो जानकारी है, वो मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूँ, जिसमें Video Audition के सभी Terms and Conditions को आपको बताया गया है। मेल आ गया है, जी हाँ दोस्तों, जिनका भी यहाँ पर Video Audition होने वाला है, ऑडिशन होने वाला है, उन सभी लोगों को मेल आ रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको इसके बारे में भी जानकारी देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों, बिना किसी इंतजार के देखते हैं कि कौन से हैं वो Terms and Conditions video audition से संबंधित। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कर लीजिए। दोस्तों आपको केबीसी और the big picture show के latest updates हमारे चैनल के हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों मिलते रहेंगे। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों आप सब लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर से देखिए, जिससे आपको सारी जानकारी अच्छे से पता लग पाएगी big picture show के Video Audition से संबंधित। तो चलिए दोस्तों, अब मैं यहाँ पर आपको लेकर के चलता हूँ the big picture show की टीम की तरफ से जो पीडीएफ जारी की गई है, जिसमें ऑडिशन के बारे में सारी जानकारी बताई गई है Video Audition से संबंधित, उसको हम चलिए देख लेते हैं। दोस्तों अब तक आपके पास ये पीडीएफ पहुंच गई होगी the big picture show के इंस्ट्रक्शंस की, जी हाँ Video Audition के इंस्ट्रक्शन की। लेकिन दोस्तों आप लोगों को अच्छे से बताने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, और अगर आपके पास ये पीडीएफ नहीं है तो आपको ये कैसी मिलेगी इसके बारे में दोस्तों मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला जो Terms and Conditions है, यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस है। बारी बारी कर कर हम हर एक इंस्ट्रक्शन को दोस्तों पढ़ेंगे और छोटी सी ये वीडियो होने वाली है कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन के साथ। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, please read this instructions carefully to help your you make your video. आपकी वीडियो बनाने के लिए ऑडिशन में इस जो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं इनको ध्यान से पढ़िए। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, please download the video questionnaire for your reference before you start shooting the video. This is to ensure that you answer all questions. कृपया वीडियो शूट करने के लिए वीडियो प्रश्नावली, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नीचे दी गई है, मैं आपको दिखाने वाला हूँ, यह ये सुनिश्चित करें करने के लिए कि आप सभी प्रश्नों के उत्तर दें। और यहाँ पर आपको बताया गया है, कृपया यह सुनिश्चित करें कि आप रिकॉर्ड किए गए वीडियो को अपने पंजीकृत फ़ोन नंबर से ही अपलोड करें। मतलब जो आपका नंबर है उसी से ही, मतलब जिससे आपने रजिस्ट्रेशन किया है और आपको जिस पर कॉल आया है, आपको वही नंबर से लॉगिन करना होगा और आप उसी से ही अपलोड करें। कृपया सुनिश्चित करें कि आपका, आप छः मिनट में सभी प्रश्नों का उत्तर दें। इसका मतलब दोस्तों आपको एक ही वीडियो बनानी है और छः मिनट की आपको वीडियो बनानी है, छः मिनट से कम की वीडियो होनी चाहिए। और दोस्तों आपको ये यहाँ पर ये बताया गया है कि आप यहाँ पर एक ही वीडियो में सारी जानकारी आपने बताइएगा। तो मतलब ये तो क्लियर हो गया कि अलग-अलग वीडियो नहीं बनानी, केवल एक ही वीडियो बनानी है। अब देखिए आप नीचे देख सकते हैं हिंदी लैंग्वेज में ही बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर हम इंग्लिश में बना दें क्या, हम दोनों में बना दें क्या। तो देखिए आपको हिंदी में यहाँ पर वीडियो बनानी है, नॉर्मल हिंदी जो आप अपने घर में बोलते हैं या फिर जो नॉर्मल हिंदी चलती है वैसे आपको यहाँ पर बतानी है वीडियो में भाषा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बताया गया है कृपया वीडियो को शांत कैमरे में या शांत जगह में बनाएं। वीडियो बनाते समय आवाज़ में आने वाली बाधा से बचने के लिए कृपया पंखे, कूलर या अन्य शोर करने वाले उपकरणों को बंद करें। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या बताया गया है कि वीडियो को शांत कैमरे में और शांत जगह में बनाएं। जो शोर करने वाली चीज़ें होती हैं, जैसे कुत्तों का भौंकना हो गया और आपके पंखों की आवाज़ हो गई, कूलर की आवाज़ हो गई, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए जिस जगह पर आप वीडियो बना रहे हैं। अगर आपके घर में एसी है तो आप एसी में भी वीडियो बना सकते हैं, वरना पाँच से छः मिनट की वीडियो आपको यहाँ पर बिना पंखे कूलर के बनानी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कृपया यह वीडियो पर्याप्त रोशनी में रिकॉर्ड करें। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा अंधेरा आ रहा हो, आपकी आपकी शक्ल अच्छे से दिख ही ना रही हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पूरी वीडियो जो है दोस्तों वो रोशनी में होनी चाहिए। जी हाँ, यह भी सुनिश्चित करें कि आपको चेहरा है हर समय वीडियो में स्पष्ट रूप से दिखाई दे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का चेहरा कभी ब्लर हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है, तो देखिए आपको ऐसा नहीं करना है। छः की छः मिनट के वीडियो में आपका चेहरा अच्छे से पूरी तरह से दिखना चाहिए और आपको हिलना नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। कृपया सुनिश्चित करें कि आप वीडियो रिकॉर्ड करते समय आप अपने फ़ोन को लैंडस्केप मोड में रखें, नीचे दी गई तस्वीर को संदर्भ लें का संदर्भ लें। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको पहले ये जानकारी दे दी थी। पोर्ट्रेट मोड जिसमें आपका जो मोबाइल होता है वो खड़ा हुआ होता है, जिसमें आप अपने मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, और ये मोड जिसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं नॉर्मली, तो आपकी इस इस मोड में आपकी यहाँ पर वीडियो होनी चाहिए। देख सकते हैं आप यहाँ पर इस मोड में आपको अपना कैमरा को पकड़ना है, फ़ोन के कैमरे को। और अगर आपके पास नॉर्मल कैमरा है तो आप वो भी ले सकते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है। आप यह वीडियो अपने फ़ोन से भी बना सकते हैं, इसके लिए किसी भी कैमरे या उपकरण की आवश्यकता नहीं है। स्पेशल कैमरे की यहाँ पर आपको आवश्यकता नहीं है। अगर आपके पास हो तो आप बना सकते हैं, उससे भी कोई चिंता की बात नहीं है। यदि आप किसी उपकरण का इस्तेमाल करना चाहें तो उस पर कोई रोक नहीं है, जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पर लिख रखा है। अगर आप अपनी कोई भी तस्वीर, उपलब्धियाँ, ट्रॉफियाँ आदि दिखाना चाहते हैं तो उस वीडियो में दिखाएं। मतलब अगर आपकी जो भी कोई तस्वीर है या फिर ट्रॉफी आपने जीती है तो आप वो दिखा सकते हैं उस वीडियो में, जो कि वीडियो ऑडिशन से संबंधित है। दोस्तों यहाँ पर आपको बताया गया है कृपया सुनिश्चित करें कि आपकी जो वीडियो का लिंक है को लिंक पर अपलोड करने से पहले उसकी जांच कर लें। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों का मैंने देखा है कि भाई वीडियो अपलोड दूसरी करनी थी लेकिन अलग वीडियो अपलोड कर दी। तो देखिए आपको ये सुनिश्चित करना है वीडियो अपलोड करने से पहले कि आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो सही भी है या नहीं। तो आपको एक फोल्डर बना लेना है अपने मोबाइल में, गैलरी में, और उस वीडियो में आप उस फोल्डर में आपको वही वीडियो रखनी है जो आप यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं please submit the video before the given deadline. जी हाँ, कृपया निर्धारित समय से पहले अपने वीडियो को जमा करें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कृपया नीचे दिए गए निर्देशों को पढ़ें और हमें अपना पूरा छः मिनट का वीडियो भेजें जो हमें आपको समझ जो हमें आपको समझने में मदद करें। तो आपको छः मिनट के वीडियो यहाँ पर छः मिनट में आपको क्या क्या बताना है वीडियो में, यहाँ पर आपको बताया गया। चलिए देखते हैं क्या है।
देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना नाम बताना होगा, आपका नाम, आपकी उम्र और आप कहाँ से हैं, मतलब आप कहाँ से हैं, मतलब मूल निवासी आपका स्थान कौन सा है। तो यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ ओरिजिन बताना है और आप अभी फ़िलहाल किस जगह में रह रहे हैं। अगर आपका मूल निवास स्थान जो है वहीं पर ही आप रह रहे हैं तो आप बता सकते हैं कि भाई आ, मैं यहीं का ही हूँ और यहीं पर ही मैं रहता हूँ फ़िलहाल। तो ये देखिए, आपको ये तो बताना ही, ये यहाँ पर मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि आपको एक ही वीडियो में एक छः मिनट की वीडियो बनानी है। लगभग छः मिनट की होनी चाहिए, यूँ नहीं कि पूरा के छः की छः मिनट की होगी, लगभग छः मिनट की होनी चाहिए। आपका अभी आप किस कार्य के, मतलब आप क्या काम कर रहे हैं अभी फ़िलहाल, ऑक्यूपेशन क्या है आपका, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, मतलब आप बारहवीं पास हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं, आपको ये जानकारी देनी है। आपको अपने फैमिली के बारे में बताना है, अपने परिवार के बारे में विस्तार से बताइए और अपने इंटरेस्ट, हॉबीज़ के बारे में बताइए। आपका ड्रीम क्या है, सबसे बड़ा सपना क्या है आपकी ज़िंदगी का और सबसे बड़ा लक्ष्य क्या है, आप क्या पाना चाहते हैं और आपका क्या बड़ा सपना है, तो यहाँ पर आपको ये भी बताना है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताना है कि please show and describe one picture that add significance to your life and why. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी ज़िंदगी से जुड़ी कोई ऐसी तस्वीर इस वीडियो में दिखाएं जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण और यादगार है और उसका कारण क्या है। देखिए, तो आप मान के चलिए कहीं पर भी घूमने गए हों या फिर कोई भी आपकी यादगार तस्वीर हो तो आप उस वीडियो में उसको दिखा सकते हैं। आपको यहाँ पर बताया गया है, उस तस्वीर का आप यहाँ पर प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। वाई do you want, अब आप बिग पिक्चर शो में पार्टिसिपेट करना क्यों चाहते हैं, हिस्सा लेना क्यों चाहते हैं, यहाँ पर आपको ये बताना होगा। अगर आप यहाँ पर बिग पिक्चर शो में आपको पार्टिसिपेट करने के लिए चुना गया तो आप यहाँ पर रणवीर सिंह के साथ जो है वो अपना कैसे बिता, आ, मतलब उनके समय, उनके साथ जो है वो समय आपको कैसे बिताना आप यहाँ पर चाहेंगे, तो आपको यहाँ पर बताया गया है। अगर आप the big picture show में हिस्सा बन, मतलब शो का हिस्सा बनते हो तो आप होस्ट रणवीर सिंह के साथ वक्त कैसे बिताना चाहोगे। जी हाँ, यहाँ पर आपको बताया गया है how will you spend your money, your winning amount from the big picture. The big picture show में जीती हुई राशि में आप क्या करना चाहेंगे, उससे आप क्या करोगे। आप अपने विस्तार, आप अपने आप के बारे में विस्तार से अच्छे से बताइए। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा पल है जिससे आपकी ज़िंदगी बदल गई हो, मतलब कोई ऐसा पल है या फिर कोई ऐसी यादें हैं जिससे आपकी पूरी की पूरी ज़िंदगी ही बदल गई हो। तो देख सकते हैं आप दस टॉपिक तो ये हो गए पूरे के पूरे। और जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाई दिया, तो देखिए यहाँ पर दस टॉपिक हैं, आप देख सकते हैं जैसा कि पूरे के पूरे दस टॉपिक हैं। पहले टॉपिक में तो आपको सिंपली यही बताना है कि अबाउट you, आपके बारे में आपको बताना है फर्स्ट टॉपिक में। तो आप यहाँ पर देखिए इसके बारे में आप अच्छे से देख सकते हैं। दोस्तों इसका जो पीडीएफ है ना, इसका पीडीएफ मैं आपको दोस्तों हमारे whatsapp group पर सेंड कर दूंगा, आप उससे इसको डाउनलोड करके प्रिंट भी कर सकते हैं। जी हाँ, आप इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब बात करते हैं कुछ ज़रूरी जानकारी के बारे में। दोस्तों ऐसा हो सकता है कि आप जो है आपकी जो वीडियो हो वो सात आठ नौ मिनट तक चली जाए, तो आपको दोस्तों उस हिसाब से अपनी वीडियो को बनाना है कि आपकी जो वीडियो है वो छः मिनट के आसपास ही रहे।
बीस पच्चीस सेकंड आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन उसके आसपास ही रहनी चाहिए, उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा आगे ना हो दोस्तों। और यहाँ पर आप तीन चार बार अपनी वीडियो को शूट करें। मैं जानता हूँ कि गलतियाँ होंगी, मैं भी दोस्तों जब अपनी यूट्यूब वीडियोज़ को शूट करता हूँ तो मेरे साथ भी मेरे मैं भी कई सारी गलतियाँ करता हूँ, तो मैं दोबारा से शूट करता हूँ वीडियो। तो आप भी जो भी गलती करते हैं आप दोबारा से वीडियो को शूट कीजिए, एडिटिंग मत कीजिएगा, एडिटिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। लाइट वगैरह पूरी रखिएगा। और हो सके तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि अगर मान के चलिए आप किसी स्टूडियो में जाकर रिकॉर्डिंग करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन पीछे आपकी जो ग्रीन स्क्रीन वगैरह होती है तो वो नहीं दिखनी चाहिए। सिंपल आपके घर की दीवार जो होती है वही दिखनी चाहिए, ऐसा दोस्तों आप यहाँ पर कीजिएगा, ज़्यादा बैकग्राउंड इफेक्ट वगैरह मत डालिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये थी सिंपल जानकारी है जो आपको पता होनी चाहिए। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि मेल आ गया क्या सर, देखिए ये मेल में जानकारी नहीं मिली है, ये बिग पिक्चर की टीम के द्वारा अपलोड की गई जानकारी है, पीडीएफ है, किसी को भी इससे संबंधित कोई भी मेल नहीं आया। बहुत सारे लोग आपको यूट्यूबर्स बता रहे हैं कि भाई मेल आ गया, मेल आ गया, तो देखिए अभी तक किसी को भी मेल नहीं आया है। ये जानकारी उनकी साइट पर, बिग पिक्चर की साइट पर यहाँ पर अपलोड की गई है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हमारा whatsapp group join कीजिएगा, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको वहाँ से आप पीडीएफ को सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों करते हैं इस वीडियो का जय हिंद जय भारत। इस वीडियो को नहीं शेयर करना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।